देव भूमी हिमाचल प्रदेश जिसे प्रकृती ने सवारा है आज हिमाचल देश के विकास का मजबूत भागिदार बनकर उभरा है हमारे दूर दर्शी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के यशस्वी नित्रत्तों में डबल इंजन सरकार के सतत प्रियासों से हिमाचल के विकास की रफ्तार तेज है और यहां के लोगों की खुशियां जोगनी हिमाचल में प्रसमसनिय काम हो रहा है इमामदार नेत्रुत्व शांति क्रिय बातावरन देवी देवताओं का आशिरवात और परिश्रम की पराकास्ता करने वाले हिमाचल के लोग यह सब और पुलनिया है हिमाचल के पास तेज विकास के लिए जरूरी हर चीज मोजूद है विकास का एक एहम पैमाना है इंफ्रस्ट्रक्चर हिमाचल प्रदेश के सभी क्षेत्रों की आर्थेक सामाजिक प्रगती के लिए और सामरिक महत्व के एवं पहाडी क्षेत्रों में आवा जाही में होने वाली मुश्किलों को दूर करने के लिए राज्ज में करीब पचास हजार करोड रुपई की लगभग दो सौ इंफ्रस्ट्रक्चर प्रॉचिक्स पर गती शक्ती की स्पिरिट से काम हो रहा है जिनमें आल वैदर सडग, टरनल, रोप वे आदिशामिल हैं कींद्रिय सडग, परिवहन एवं राजमार्गमंत्री श्री नितिन गटकरी जी के दिशानिर देशों से इन परियोजनाओं का क्रियान वयन किया जा रहा है इन ही परियोजनाओं में शामिल है हिमाचल के निवासियों और देश दुनिया से यहां आने वाले परिटकों के लिए ओल वैदर कनेक्टिविटी सुनिश्चित कर लैंड स्लाइट की समस्या से निजात दिलाने वाले विभिन राजमार्गों पर कुल 50 किलोमीटर की कम होगी और हिमाचल के विभिन भागों की यात्रा में करीब 15 से 20 घंटे का समय बचेगा साथ ही 15 रोपवे दुर्गम शेत्रों एवन कई धार्मिक स्थानों तक श्रद्धालवों की पहुँच आसान बनाएंगे कुलू, नगवई, भुंतर एवं बजावरा के लिए बाईपास से इन शेहरों के निवासियों को ट्रैफिक जाम की समस्या से निचात मिलने के साथ ही कुलू में होने वाले विश्व प्रसेद्ध शेहरा में आने वाले श्रद्धालवों को भी इसका विशेश लाब का हिमाचल में प्रगती की अनवरत धारा को और आगे ले जाते हुए करीब सत्रा सो करोड रुपई के लागत से 31 किलो मीटर लंबी चार लेन पिंजोर बद्धी नालागड परियूजना का शिला न्यास किया जा रहा है इस मार्ग के बनने से हिमाचल के सबसे बड़े अध्योगिक शेत्र बद्धी वा नालागड के उध्यमियों और कारोबारियों को अपने उत्पादों को गंदव्य तक समय से पहुचाने में मदद मिलेगी कनेक्टिविटी अच्छी होगी और इस पूरे क्शेत्र के विकास को बल मिलेगा साथी सर्विस रोड बनने से स्थानिय नागरिकों की परिशानी खत्म होगी दुरखट नाओ परंकुष लगेगा और यात्रा का समय 90 मिनट से खटकर मात्र 25 मिनट हो जाएगा इन सभी परियुजनाव से परिटन को अभूत पूर्व बढ़ावा मिलेगा रोजगार के नए अफसर बनेंगे और हिमाचल प्रदेश खुशहाली और प्रगती की ओर नई तेजी से अग्रसर होगा हमारा commitment सिर्फ और सरफ विकास के लिए है तेज गती के विकास के लिए है अमरिद काल में जब देश ने विकसित भारत का विराठ संकर्प लिया है तो आधुने connectivity के साथ हिमाचल उस संकर्प में योगदान देने के लिए पूरी तरह तयार है